हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम मुगल सत्ता के सुदृढ़ीकरण के अंतर्गत अकबर के बारे में अध्ययन करेंगे। दिसंबर 1555 ईस्वी में हुमायूं ने मच्छीवाड़ा के युद्ध में अपना खोया हुआ साम्राज्य वापस प्राप्त कर लिया, मगर कुछ ही महीनों में उसकी अचानक मृत्यु हो गई। इस दुर्घटना ने अफगानों को फिर एक बार दिल्ली और आगरा पर अधिकार करने का अवसर प्रदान किया, परंतु उनकी सफलता अल्पकालीन थी। शीघ्र ही मुगलों ने अपना खोया हुआ राज्य पुनः प्राप्त कर लिया। इस समय मुगलों को बैरम खां का प्रभावशाली नेतृत्व प्राप्त था। बैरम खां हुमायूं का विश्वसनीय मित्र और अकबर का संरक्षक था। अकबर के आरंभिक शासनकाल में 1556 से 1560 ईस्वी तक बैरम का ही प्रभाव मुगल साम्राज्य में बना रहा। इस काल में बैरम खां ने मुगल साम्राज्य को सुदृढ़ता और सुव्यवस्था प्रदान की, परंतु साम्राज्य के विस्तार का कार्य अकबर द्वारा बैरम खां के विस्थापन के पश्चात ही किया गया। अकबर 1556 से 1605 ईस्वी। अकर अकबर का जन्म 1542 में अमरकोट, सिंध में हुआ था। उसका आरंभिक जीवन प्रतिकूल परिस्थितियों में गुजरा। उसका पिता हुमायूं अपना राज्य खोकर शरणार्थी बना हुआ था और स्वयं अकबर अपने सौतेले चाचा मिर्जा कामरान की कैद में था। हुमायूं की भारत वापसी के समय अकबर उसके अभियान में साथ था। हुमायूं ने उसे पंजाब का सूबेदार नियुक्त कर बैरम खां को उसका संरक्षक बनाया था। अकबर पंजाब में सिकंदर सूर के दमन हेतु सैनिक कार्रवाई कर रहा था जब हुमायूं की असामयिक मृत्यु की उसे सूचना मिली। बैरम खान ने तत्परता के साथ अकबर का राज्याभिषेक कलानूर के स्थान पर ही कर दिया, जहां उस समय अकबर का पड़ाव था। आरंभिक कठिनाइयाँ। हुमायूं की असामयिक मृत्यु, आगरा में अकबर की अनुपस्थिति और मुगलों से घबराहट का लाभ उठाकर अफगानों ने हेमू के नेतृत्व में पुनः दिल्ली और आगरा पर अधिकार कर लिया था। अतः बैरम खान ने सबसे पहले इन क्षेत्रों की पुनः प्राप्ति पर ध्यान दिया। उसने पानीपत की दूसरी लड़ाई पंद्रह छप्पन में हेमू को पराजित कर दिल्ली और आगरा पर पुनः अधिकार कर लिया। इस प्रकार मुगल साम्राज्य की रक्षा हुई और अफगानों को चुनौती असफल साबित हुई। संरक्षण काल। हेमू के पराजय और मुगल सत्ता की पुनर्स्थापना के बाद बैरम खां ने अफगान शक्ति के अवशेषों का अंत आवश्यक जाना। पंद्रह छप्पन से पंद्रह सौ साठ के बीच उसने अकबर के संरक्षक के रूप में काम किया और दोआब एवं मध्य भारत के कुछ क्षेत्रों में अफगानों को उसने पराजित किया। सर्वप्रथम उसने मेवात क्षेत्र पर अधिकार कर हेमू के परिवार के विरुद्ध कार्रवाई की और उनसे शाही खजाने का धन वापस लिया।
पंद्रह सौ अट्ठावन से साठ के मध्य में ग्वालियर और जौनपुर पर उसने अधिकार किया। रणथंभौर और मालवा पर भी आक्रमण हुए, किंतु इनमें कोई विशेष सफलता नहीं प्राप्त हुई। दरबार में बैरम खां के बढ़ते हुए प्रभाव के कारण उसके विरोधी अब उससे ईर्ष्या करने लगे थे और अकबर को उसके विरुद्ध शिकायतें मिलने लगी थी। स्वयं अकबर भी अब राज्य के मामलों में ज़्यादा सक्रिय भूमिका निभाने का इच्छुक हो रहा था। अतः 1560 में उसने बैरम खां को कार्यमुक्त कर दिया। बैरम खां ने इस निर्णय से अप्रसन्न होकर विद्रोह कर दिया, मगर असफल रहा और 1561 में उसने अकबर से क्षमा याचना कर हज यानी तीर्थ के लिए जाने की अनुमति मांगी, जो अकबर ने प्रदान कर दी। इसी यात्रा के क्रम में गुजरात में बैरम खां की हत्या एक अफगान ने कर दी। अकबर का राजनीतिक दृष्टिकोण। पंद्रह के बाद अकबर ने मुगल साम्राज्य का प्रशासन स्वयं ग्रहण कर लिया और एक दो वर्षों के भीतर ही उसकी सर्वोपरि सत्ता राज्य में कायम हो गई। अकबर का अर्ध अर्ध शताब्दी लंबा शासनकाल मुगल इतिहास का सबसे महत्वपूर्ण और रचनात्मक युग था। अकबर के राजनीतिक विचारों में नवीनता थी और उनका धार्मिक दृष्टिकोण पूर्वगामी शासकों से बहुत भिन्न था। अकबर एक साम्राज्यवादी शासक था, परंतु उसकी साम्राज्यवादी महत्वाकांक्षा केवल व्यक्तिगत गौरव प्राप्त करने के लिए नहीं थी, बल्कि इसका उद्देश्य भारतीय उपमहाद्वीप में राजनीतिक एकता की स्थापना करना था। यह राजनीतिक एकता केवल भौगोलिक सीमाओं से ही संबंधित नहीं थी, बल्कि इनमें प्रशासनिक एकीकरण, आर्थिक विकास और सांस्कृतिक प्रगति का उद्देश्य भी निहित था। अकबर ने भारत में न सिर्फ़ एक विशाल साम्राज्य का निर्माण किया, जो मौर्य साम्राज्य के पश्चात भारतीय इतिहास का सबसे विस्तृत साम्राज्य था, बल्कि उसने उस क्षेत्र को एक राष्ट्रीय राज्य का रूप भी प्रदान किया। अकबर ने मुगल कालीन शासन प्रणाली का निर्माण भी किया और ऐसी संस्थाओं का विकास किया जो दीर्घकाल के लिए मुगल साम्राज्य की एकता और सुदृढ़ता को बनाए रखने में सहायक सिद्ध हुई। उसने राजपूत शासक वर्ग के साथ मैत्री और सहयोग की नीति अपनाई, जिसका विस्तार अन्य क्षेत्रीय शासकों के साथ संबंधों के मामलों में भी हुआ। उसने धार्मिक सहिष्णुता की नीति अपनाकर साम्राज्य के विभिन्न धर्मावलंबियों के बीच एकता को बढ़ाया। साथ ही साथ उसने विभिन्न क्षेत्रीय सांस्कृतिक परंपराओं को एक साथ मिलाकर एक समन्वित सांस्कृतिक परंपरा के विकास में योगदान दिया। अकबर की इन नीतियों ने मुगल इतिहास के एक नए अध्याय का आरंभ किया, जिसका प्रभाव आगामी एक शताब्दी तक महसूस किया जाता रहा।
साम्राज्य विस्तार। अकबर के राज्यारोहण के समय मुगलों की सत्ता उत्तरी भारत के एक छोटे भाग में स्थापित परंतु थी, परंतु उनके प्रतिद्वंदी अफगान अभी गुजरात, मालवा, बिहार, बंगाल एवं उड़ीसा में सक्रिय शक्तिशाली थे। सिंध और कश्मीर में भी मुस्लिम राजवंशों का शासन बना हुआ था। राजपूत शासक राजस्थान, गोंडवाना और मध्य भारत में शक्तिशाली थे, जबकि दक्षिण में विजयनगर और खानदेश के अतिरिक्त बहमनी साम्राज्य के अनेक उत्तराधिकारी राज्य बने हुए थे। मध्य भारत। अकबर के शासनकाल की आरंभिक सफलताओं में मालवा और गोंडवाना के क्षेत्रों की विजय शामिल थी। मालवा के शासक बाज बहादुर को अकबर के सेनापति अदम खां ने पराजित कर मुगल साम्राज्य की अधीनता मानने पर बाध्य कर दिया और मालवा को साम्राज्य में मिला लिया गया। गोंडवाना का एक शासक एक अल्पायु बालक था, परंतु वास्तविक सत्ता रानी दुर्गावती के हाथ में थी, जो उसकी माता व संरक्षिका थी। पंद्रह सौ चौसठ ईस्वी में मुगलों ने इस पर विजय प्राप्त की, लेकिन पंद्रह सौ सड़सठ ईस्वी में अकबर ने इसके कुछ अंश यहाँ के शासक वंश को पुनः सौंप दिए और उन्हें मुगल साम्राज्य की संप्रभुता मानने को बाध्य किया। इसी बीच अकबर ने पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी में काबुल के शासक मिर्जा हकीम के आक्रमण को विफल कर दिया और उज्बेक सामंतों के विद्रोह जो पंद्रह सौ पैंसठ से पंद्रह सौ अड़सठ ईस्वी तक रहे का दमन किया। अकबर ने अकबर की जो है।